खुले पाँव में इधर चप्पल जूता तो अलाउड है नहीं, हम लोग ऐसे आ रहे हैं। और इधर कुछ pir pokhar है, इधर में कुछ पेड़ सुने थे कि ये जो बरगद या फिर कुछ था जो बाबा के समय से ही मतलब इसको लगाया गया था। बाबा जी इसी में रहते थे। और ये जो छोटा सा कमरा है जो कि गेट खुला हुआ है, वही जो बाबा जी बैठे हैं यहाँ पे। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है journey Xplorer चैनल में। तो आज का वीडियो काफ़ी खास होने वाला है, तो वीडियो पे अंत तक बने रहिए और देखिए कि किस तरीके का होता है। कुछ खास आ, वो जगह है जो कि हम एक्सप्लोर करेंगे। तो घर से हम निकल चुके हैं, आप देख सकते हैं कि अभी रोड पे पहुंच चुके हैं। आ, करीब चालीस हाँ हाँ चालीस किलोमीटर हो गया होगा घर से निकले हुए। और अभी ये जो एरिया है रानीश्वर है, रानीश्वर से हम आपको दिखाते हैं कि आ, किस तरीके का रास्ता मिलता है। रास्ता पानी हो गया, कुछ कोल्ड ड्रिंक और कुछ चिप्स वगैरह। इधर उस तरीके का होटल है नहीं। आप देख सकते हैं कि ये जो सीन है, हम रोड पे पहुंच चुके हैं, कितना अच्छा है एकदम। ये बबूल सबका पेड़ है, एक जंगल के जैसा लग रहा है, जो कि रानीश्वर एरिया में ही आपको देखने को मिलेगा। आप अगर यहाँ से कहीं दूसरी जगह जाते हैं तो उधर दूसरे दूसरे पौधे मिलेंगे। लेकिन एक चीज़ का कमी है कि हमारे जो झारखंड का राजकीय फूल होता है पलाश का, पलाश का आपको इधर नहीं के बराबर देखने को मिलेगा। पीछे कुछ खेती बाड़ी वगैरह किया गया, आप देख सकते हैं कुछ हरा भरा है, वो सरसों वगैरह कुछ कुछ है। तो वीडियो पे बने रहने के लिए धन्यवाद और चलिए आगे का सफ़र तय करते हैं। तो दोस्तों हम रानीश्वर से थोड़ी देर आगे निकल आगे पहुंच चुके हैं। तो करीब दो किलोमीटर आगे गुजरने के बाद जो बाईपास वाला सिवड़ी वाली रोड है, उसमें एक बहुत बड़ा सा नदी और पुल, शायद ये मयूराक्षी नदी का ही है। हालांकि जो मसानजोड़ में जो डैम बना हुआ है, तो उसी डैम का पानी इधर सप्लाई होके वेस्ट बंगाल जैसे कि सिवड़ी हो गया और जहाँ भी सप्लाई किया जाता है उधर को जाता है। आज तक हमारा एक्सपीरियंस सही रहा ना कि इस पुल की लंबाई काफ़ी ज़्यादा है। जितने भी हम पुल देखे हैं, जैसे कि दुमका डिस्ट्रिक्ट में हो गया या फिर अगल बगल हो, तो इतना लंबा पुल आज तक कहीं नहीं दिखा। ये अप्रॉक्स जो है ना कि आठ सौ मीटर से कम नहीं है, आठ सौ मीटर तो है ही। तो दोस्तों हम जिस जगह जा रहे हैं, एक्चुअली वहाँ पहले भी जा चुके हैं कई बार, लेकिन दिक्कत ये हो गया ना कि जो रास्ते हम जो चूज़ करते थे जिसमें आना जाना लगा रहता था, वो रास्ता हमें याद नहीं था। तो जैसे हम गूगल मैप का सहारा लिए, रास्ता तो मिल गया। रास्ता मिलने पे हमें ये लगा ना कि जिस रास्ते पे हम लोग का आना जाना था, जो शॉर्टकट टाइप का था, वो रास्ता है नहीं, एक्चुअली ये दूसरा है। और काफ़ी लॉन्ग पड़ गया है। काफ़ी दूर सफ़र करने के बाद आप देख सकते हैं कि हम अपना डेस्टिनेशन पे लगभग पहुंचने को हैं, थोड़ी देर में पहुंच जाएंगे। ये जो जगह है शायद बहुत कोई का देखा हुआ लग रहा होगा और काफ़ी पॉपुलर होगा, क्योंकि जगह ही कुछ ऐसा है जहां मैक्सिमम लोग आए होंगे कभी ना कभी, लेकिन अभी पहचान पा रहे हैं कि नहीं पहचान पा रहे हैं वो हमें नहीं पता। जब हाँ एकदम एग्जैक्ट पॉइंट हम पहुंच जाएंगे जहां हमें जाना है तो फिर तो सारा कुछ याद आ जाएगा, आप समझ जाएंगे क्या है। पहुंच चुके हैं, आप देख सकते हैं कि इस तरीके का ये है एंट्री पॉइंट, हम आपको नहीं दिखा है। और ये जो हमारा कैंपस है काफ़ी बड़े में फैला हुआ है, आप इस तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पे एक मज़ार है, दाता बाबा का मज़ार है, जहाँ से लोग दूर दूर से आते हैं और अपनी मनोकामना मांगते हैं। जो सच्चे दिल से आते हैं उनका हर हाल में पूरा होता है, ऐसा माना जाता है। अभी आप देख सकते हैं कि बहुत तरीके का लोग है, सिर्फ यहाँ मुस्लिम नहीं आते हैं, मुस्लिम के साथ साथ जितने भी धर्म के लोग हैं सब यहाँ पे आते हैं, अपना मन्नत मांगते हैं और कोई खाली हाथ नहीं जाते, ऐसा माना जाता है। तो यहाँ का जो खासियत है और अलग अलग जो जगह है हम वो आपको दिखाना चाहेंगे कि किस तरीके का है। आप तो कैंपस है देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से व्यवस्थित है। और है बाहर कुछ लोग थे जो कि गरीब हैं, जिनका हाथ पैर सही सलामत नहीं है या फिर किसी तरीके से विकलांग हैं, तो वो लोग गेट में रहते हैं और कुछ मांगते हैं। आगे भी आप देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग जो बैसाखी लेके चल रहे हैं और कोई बहुत अत्यंत गरीब हैं, तो उन लोगों का भी इधर में संसार चलता है। लोग आते हैं, पुण्य का काम करते हैं, दान करते हैं, तो इधर का भी हो जाता है। और अंदर की व्यू शायद हम नहीं दिखा पाएंगे, देखते हैं अंदर किस तरीके का है। चलिए ठीक है, आगे फिर हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये जो हमारा mazar Sharif है अंदर में, हम वहाँ से हुआ है। और होने से पहले इधर क्या होता है कि जो भी चढ़ावे का सामान, जैसे चादर हो गया, कुछ मीठा हो गया, आ, कुछ अगरबत्ती हो गए मज़ार के लिए, और आ, कुछ गुलाब जल भी चढ़ाया जाता है। तो वो सब सारा कुछ हम लिए वहाँ पे जहाँ पे पार्किंग किया है दुकान में, और वो लेके हम इधर चढ़ाए क्योंकि वीडियोग्राफी उधर अलाउड नहीं था, हम अंदर से आए। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भीड़ काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा तो अभी नहीं कह सकते, बट जब मेले के समय होने वाली है, मेले में इतनी भीड़ होगी कि इधर पाँव रखना भी मुश्किल हो जाएगा। लोग जो होते हैं खस्सी लेके आते हैं, अपना जो आ, मन्नत मांगते हैं वो पूरा हो जाता है, तो फिर इधर सही तरीके से देते भी हैं। और एक चीज़ आप खास देख सकते हैं कि ये जो मज़ार में जितने भी लोग जाते हैं, एंट्री लेते हैं, आ जाते समय तो सही जाते हैं, बट जब भी उधर से बाहर निकलते हैं तो वो पीछे से होकर निकलते हैं। मतलब ऐसा कि जो भी बाज़ार मज़ार का जो बाबा का जो मज़ार है वहाँ पे, तो उसको पीठ नहीं दिखाते हैं, उसको सही तरीके से बाहर निकलते हैं, मतलब एक रिस्पेक्ट के साथ और एक इज्जत के साथ, और फिर इधर आते हैं। आप देख सकते हैं हमारे उसी बीच में काफ़ी लोग आए जिनको हमारे मदद की ज़रूरत थी। आ, किसी का आँख का इशू था, वो देख नहीं पा रही थी, कोई ऐसा लेडीज़ थी, कोई लंगड़ा ऐसे, तो जो हमसे हो सका थोड़ा थोड़ा दिए। वो रिवील करना सही नहीं रहेगा कि एक रुपये दिए, दस रुपये दिए, लाख रुपए दिए, वो नहीं, जो हमारे से हो रहा था वो हम किए। और आप भी मदद करिए, ये हमारा रिक्वेस्ट है कि जो भी ज़रूरतमंद दिखे तो उनको ज़रूर आप मदद करिए। तो नेक्स्ट आपको लेके चलते हैं कि किस तरीके से होता है, और उधर देखते हैं।
या दाता চাবিটা
ये बाबा जी भी आ गए, तो बाबा से थोड़ा बात करते हैं।
আশা তো পূর্ণ করুক বাবা, যে আশা এসেছিস বাবার কাছে। দয় লাখ ফকির আসছে বাবা, দাতা দয়াল, মনের আশা দাতা তো পূর্ণ হবে বাবা।
इस तरह से बहुत सारे बाबा हैं, बाबा दुआ भी देते हैं, और बाबा को कुछ जब ज़रूरत पड़ती है तो हम जैसे आ, मतलब लोग थोड़ा बहुत मदद भी करते हैं। तो चलिए ठीक है, नेक्स्ट आपको आगे लेके चलते हैं। तो दोस्तों उधर देख सकते हैं कि जो हमारा दान दक्षिणा हो सकता था वो हम ज़रूर किए। और ये जो टाइल्स लगा हुआ है भैया कि इतना गर्मी लग रहा है खुले पाँव में, इधर चप्पल जूता तो अलाउड है नहीं, हम लोग ऐसे आ रहे हैं। और इधर कुछ pir pokhar है, आ, वो हम देखते हैं कि अगर हो सकता है वहाँ पहुँच बना सकते हैं तो वो आपको दिखाएंगे। और इधर भी कुछ है वगैरह है, जो चढ़ावे का सामान है वो सब इधर है। इधर में कुछ पेड़ सुने थे कि ये जो बरगद या फिर कुछ था जो बाबा के समय से ही मतलब इसको लगाया गया था, तो थोड़ा हम पता करते हैं कि बाबा लोग क्या बोलते हैं। और ये जो छोटा सा घर दिख रहा है, हमारे जो बाबा का जो मज़ार है, तो बेसिकली यही घर था, आ, यही घर में रहते थे और अपना जो भी बुनाई वगैरह का काम था ऐसा सुनने में आया कि वो करते थे। तो कोशिश करेंगे वहाँ जाके दिखाते हैं कि रियल स्टोरी क्या है, तो बने रहिए थोड़ा। तो दोस्तों ये जो पोर्शन आप देख सकते हैं जो मज़ार का पिछले भाग का है, दाता बाबा का patharchapuri में स्थित है। एंट्री लिए थे वहाँ, जो भी दुआ दरूद था वो किए, फिर पीछे से आए। और ख़ास चीज़ ये है कि जो सब मिस करते हैं, ये जो घर है छोटा सा, ये बाबा जी इसी में रहते थे। और ये जो छोटा सा कमरा है जो कि आ, गेट खुला हुआ है, वही जो बाबा जी बैठे हैं यहाँ पे। तो जब हमारे बाबा ज़िंदा थे तो इसी में रहते थे। यहाँ भी एक छोटा सा इस कमरे में मज़ार है। और एक चीज़ आप देख सकते हैं कि ये जो बरगद का पेड़ है एक बहुत बड़ा सा, और यहाँ पे काफ़ी मात्रा में पानी डाला हुआ है। तो इसका ये नहीं है कि ये बरगद को ज़िंदा रखने के लिए पानी डाला गया है। एक्चुअली बात यह है कि जब बाबा जी ज़िंदा थे तो वो कह के गए कि किसी का घर में किसी तरीके का अगर कोई इशू आता है, जैसे कि नज़र वाला इशू हो गया आ, या फिर कुछ काला जादू का हो गया, तो ये मिट्टी ले जाके अपने घर में रखें और थोड़ा सा छिड़क दें तो वो सारा इशू ख़त्म हो जाता है। तो हमारे रहते हुए भी बहुत लोग आए यहाँ पे और इस मिट्टी को लेके गए काफ़ी इज्जत के साथ, और कहीं ना कहीं काम तो करता होगा। काफ़ी दूर से आए हैं, काफ़ी समय भी लगा आने में और जाने में भी काफ़ी समय लगेगा। अभी देख सकते हैं कि आ, कितना समय हो गया, एक बज के सात मिनट हो गया। तो हार्डली एक घंटा हम समय दे सकते हैं बाकी इधर उधर में देखने में, और उसके बाद फिर हम अपने घर के और प्रस्थान करेंगे, निकलेंगे इधर से, क्योंकि शाम का समय है, थोड़ा बहुत अभी ठंडी है, बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं है। तो फाइनली आप देख सकते हैं कि ये हमारा मज़ार है और मज़ार इस तरीके का है, ये कवर नहीं हो पा रहा है, बहुत बड़े साइज में है। और ये जो बिल्डिंग है ये मस्जिद है। मस्जिद काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी बड़े हैं। अभी अजान हुई, लोग जा रहे हैं, नमाज़ पढ़ रहे हैं अपना। और जितने भी लोग हैं, किसी का कुछ मन्नत था तो कोई दुआ वगैरह कर लिए, कोई रेस्ट कर रहे हैं, किसी का जो भी है ऐसा है। बाकी हम बाहर का आपको व्यू दिखाते हैं कि बाहर में जो लोग रहते हैं, जो, जो भी गरीब हैं या फिर जो अपंग रहते हैं, तो उनको लोग किस तरीके का हेल्प करते हैं। तो दोस्तों हम मज़ार से बाहर आ चुके हैं। हमारा जो भी चढ़ावा था वो सब चढ़ा लिए, जो भी था। तो ये मंटू भाई का दुकान में हम आए हैं, जो भी चढ़ावे का सामान था हम इधर से लिए थे। तो मंटू भाई से थोड़ा पूछना चाहेंगे कि अभी जिस तरीके का भीड़ है, आने वाला समय में क्या इसी तरह भीड़ रहता है मेला के समय में कि बहुत ज़्यादा हो जाता है?
बहुत ज़्यादा होता है मेले के टाइम में, आपका लाखों लाखों आदमी आता है। मार्च से शुरू है, मार्च से एक एक सप्ताह रहता है, सरकारी मेला है।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, ये सरकारी मेला है, सरकार की देखरेख में इधर मंडुआ बता रहे हैं कि मेला होता है और लाखों की आबादी में इधर से लोग आते हैं। जो आ, जिसका मन्नत रहता है पूरा हो जाता है, वो इधर से देखे जाते हैं और लोग मन्नत मांगते भी हैं। और ये भी है कि जो दिल से अपनी इच्छा मांगते हैं, मुराद मांगते हैं, वो ज़रूर पूरा होता है। तो क्या ये खाली मुस्लिम्स आते हैं या फिर
ये सब आदमी हिंदू मुस्लिम सभी आते हैं।
हिंदू मुस्लिम सभी आते हैं? ऐसा मतलब पार्शलिटी नहीं है कि सिर्फ मुस्लिम का मज़ार है तो सिर्फ मुस्लिम आया या फिर दूसरा नहीं आने का अलाउड है, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब आ सकते हैं।
ये हर कास्ट का आदमी आता है, हिंदू मुस्लिम आपका सब सब कास्ट का है।
हाँ हाँ, तो चलिए नेक्स्ट हम कवर करेंगे कि आ, मार्च में इस दो हज़ार तेईस में कितनी तारीख से मेला लगनी है।
आपका बांग्ला है आपका चैत महीने का नौ तारीख और अंग्रेजी मार्च महीने का तेईस से शुरू स्टार्टिंग होता है। उस दिन उद्बोधन होता है आपका तीस तारीख तक।
हम्म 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 हम्म
मार्च का तीस तारीख को आपका बाजी पोटा खत्म होता है।
अच्छा अच्छा, तो भैया बता रहे हैं कि तेईस मार्च से तीस मार्च तक का मेला है। तो हम इसमें आके एक बार दिखाते हैं कि अभी का और मेले में क्या डिफरेंस है। तो वीडियो में बने रहने के लिए आपको धन्यवाद। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। और आगे हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ का जो मार्केट है, जो सामान सब मिलता है वो किस तरीके का है। ये जनरली हमारे एरिया में नहीं मिलता है, jharkhand में तो खासकर नहीं। ये जो मुरब्बा है अचार वाला, यही कुछ मिल पाता है, बाकी नहीं। आगे एक हैंडीक्राफ्ट का कुछ सब दुकान सब है, वो आप देख सकते हैं कि बांस का प्रोडक्ट का बना हुआ है और बच्चे का झूलना भी है, मतलब झूला का वो सब है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है देख के। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पे क्या क्या मिलता है, थोड़ा करीब से आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों हम कोशिश कर रहे हैं कि दुकान को थोड़ा करीब से दिखाएं और अच्छी तरीके से एक्सप्लोर करें। ये जो दुकान है हैंडीक्राफ्ट और जो हाथ से बनाया हुआ सामान सबसे भरा पड़ा है, और खासकर ये जो बच्चे का सामान है और घर में सजावटी है वो सबसे एकदम भरा पड़ा हुआ है। खासकर मतलब कुछ कुछ यूनिक सा चीज़ मिलता है। आप देख सकते हैं कि ये जो लकड़ी का बना हुआ ये पेंगुइन डॉल्फिन है, ये काफ़ी खूबसूरत सा लग रहा है। और कुछ ये मगरमच्छ सब है और बहुत सारा मतलब खिलौने हैं जो कि घर में रख सकते हैं और घर की शोभा बढ़ा सकते हैं। इस तरह की और दुकानें आने वाली है, जब मेला का समय आएगा तो आपको हम कवर करके दिखाएंगे। और कॉस्ट थोड़ा ठीक ठाक ही है, बहुत ज़्यादा और बहुत कम भी नहीं बोल सकते हैं कि मॉडरेट है। तो आगे अगर कुछ इस तरीके से मिलता है कुछ इंटरेस्टिंग दुकान तो वीडियो पे बने रहिए। और नेक्स्ट दुकान हम लोग इस तरीके से देख सकते हैं कि ये जो बर्तन का दुकान है, यूटेंसिल के हैं, काफ़ी फैंसी फैंसी हैं, काफ़ी वैरायटी में है, बहुत ज़्यादा हैं। उसका जो प्राइस रेंज है क्या वो हमें नहीं पता, देखते हैं अगर कुछ ऐसा हमें पसंद आता है तो आपको दिखाते हैं फिर। <laughs> बच्चे लोग देख सकते हैं कि किस तरीके की नौटंकी करता है, एक नंबर का जोकर सब है इधर का। अभी ठीक से दौड़ने लगा फिर। तो दोस्तों मेले और मज़ार से थोड़ा दूर हम आगे निकल चुके हैं। एक चीज़ हमारा छूट रहा था कंटेंट ये था कि एक तालाब है इधर में, वो बहुत पॉपुलर है, जो लोग इधर आते हैं, इधर नहाते हैं ज़रूर हैं और नहा धो के फिर इधर जाते हैं। ये जो आप तालाब देख रहे हैं छोटा सा, ये पीर पोखर है। और इसका मान्यता ये है कि लोग जब बीमार होते हैं ना तो इधर आके नहाते हैं, तो उस तरीके का जो बीमारी है, काला जादू टाइप का है, वो सब छूट जाता है। आप आगे देख सकते हैं कि वहाँ पे वो जो पुल के अंदर से वहाँ पे लोग नहा रहे हैं, आराम से नहा रहे हैं। उसके बाद फिर अपना जियारत करते हैं, अपना जो भी चढ़ावा है वो सब कर लेते हैं, फिर जाते हैं। ये नहाने के लिए शायद सूटेबल नहीं है, बट उसमें नहा सकते हैं, तो ये चीज़ है। उधर में आप देख सकते हैं ये जो जितने बड़े बड़े रूम सब हैं, ये सब लॉज हैं। आप अगर इधर कभी आते हैं, आपको कुछ पकवान बनाना होता है, कुछ चढ़ावे का सामान बनाना होता है, तो एक सस्ते रेट में, जैसे कि दो सौ तीन सौ एक दिन का होता है, एक अच्छा सा कमरा और सारा फैसिलिटी जैसे कि पानी, बिजली, टॉयलेट, बेडरूम, वो सब सारा कुछ इधर अवेलेबल हो जाता है। तो काफ़ी अच्छा जगह है। और दूसरी बात है कि ये बहुत सुकून भरा होता है। आप अगर आज तक नहीं आए कभी तो एक बार आके देखिए, इसको एक्सपीरियंस करिए। अब ऑलमोस्ट इधर का सारा कुछ हो चुका है और थोड़ा सा भूख भी लगा हुआ है, तो आप देख सकते हैं बिरयानी कुछ मिला है, इस तरीके का है। अब इसको खाना पीना कर लेते हैं और खा के फिर हम निकलेंगे इधर से। तो जिस जगह हम गए थे वो मज़ार patharchapuri का, तो वहाँ से लौटने के क्रम में हमें ये कुछ खास जगह मिला। आप देख सकते हैं, शायद ये पहचानते तो ज़रूर होंगे, पहाड़ी है, पानी है, डैम है। ऑब्वियसली ये masanjore dam है। masanjore dam का हम लोग नीचे पार्ट में है। आप देख सकते हैं ऊपर में ये जो masanjore dam है, उधर आना जाना करते हैं और हम नीचे पार्ट से जो पानी का जो एग्जिट होता है उधर आके हम लोग यहाँ रुके हुए हैं। इधर भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। पुल में तो बेसिकली मज़ा है ही, ऐसा नहीं है, लेकिन इधर में जो पानी जो पार होती है ना, उसका जो आवाज़ है और पर्यटक काफ़ी मात्रा में है। दूसरी बात चिड़िया वगैरह, तोता वगैरह बहुत सारा इधर में, तो इधर का एक मज़ा कुछ अलग है, इन्वायरमेंट कुछ अलग है। पानी निकलता हुआ दिख रहा है कि डैम के नीचे से जहाँ जहाँ से मतलब पानी का निकलने का जगह है उधर से, वो काफ़ी अच्छा है। आप आ, बहुत सारा टूरिस्ट बस यहाँ पे देख सकते हैं, टूरिस्ट बस है, लोग सब भी दूर दूर से आए हुए हैं और काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं। और सबसे मज़ेदार वाली जो है ना, जो ये जो पानी पीछे जा रही है जो बंगाल को जाता है, तो ये बड़ा खूबसूरत लगता है, नीला नीला कलर का दिखने में। और एक जगह है जहाँ से पानी निकलता है, हम वहाँ जाके देखते हैं कि किस तरीके का व्यू है वहाँ, वो फाटक बंद है कि चालू है, पहुँच के बताते हैं फिर। तो दोस्तों थोड़ी दूर हम आगे आए और आगे आने के बाद एक्चुअली हमें दिखाना था ये जो पीछे में जो फाटक दिख रहा है ना, ये पहले एक समय हुआ करता था कि इसमें पानी हर हमेशा मतलब हर सीज़न में निकलते रहता था, ये डिफ़ॉल्ट वाला था। भी मज़ेदार एहसास होता था जब गर्मी के दिन में आते थे ना, तो फव्वारा टाइप का जो आता था, बहुत ज़्यादा प्रेशर में पानी आता था। एक तो देखने में भी खूबसूरत रहता था और अनुभव जो है वो भी बहुत मज़ेदार रहता था। लेकिन अभी आप देख सकते हैं ये सब बंद है और दूर वाला जो फाटक है ना वो एक खुला हुआ था। चलिए कोई नहीं, वहाँ तो जा नहीं सकते हैं, जाने के लिए पुल पार करके बहुत दूर से जाना पड़ेगा, जो कि थोड़ा पॉसिबल नहीं है, समय का भी कमी है।
तो नेक्स्ट टाइम हम कोशिश करेंगे कि उस तरीके का भी जो आज छूट गया वो सब कवर करने के लिए। बाकी आज इतने में ही ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और अगली वीडियो का फिर वेट करिए, अच्छा अच्छा कंटेंट आपको मिलता रहेगा।